T20 World Cup 2024 में अब हर टीम की नजर सिर्फ सूपर 8 में अपनी जग़ा पक्की करने पर लगी हुई है ग्रूप A में जहां भारत और USA की टीम, ग्रूप C से अफगानस्तान और वेस्ट एंडीस क्वालिफाई कर चुकी है वहीं ग्रूप B और ग्रूप D में अभी भी एक आखरी जग़ा बाकी है लेकिन दो दिन पहले इंगलैंड की ओमान पर जीतने स्कॉटलैंड की मुश्किले बढ़ा दी है तीम को अपने आगरी माच में हर हाल में आस्ट्रेलिया को हराना होगा नहीं तो ये टीम सूपर 8 की दौड से बाहर हो सकती है अगर दोनों टीमों के head-to-head मुकाबले की बात करें तो T20 क्रिकेट में आज तक ये दोनों टीमें कभी भी नहीं भीडी है आईए जानते हैं क्या रहेगा पिच और मौसम का मिजाज ये मुकाबला Darren Sammy National Cricket Stadium St. Lucia में खेला जाएगा इस पिच पर अब तक कुल 35 T20 माचेस खेले गया है जिन में 15 माच में पहले बलिबाजी करने वाली टीम की जीत हुई है जबकि 20 मुकाबलों में रन शेस करने वाली टीम को जीत मिली है इस पिच पर इस World Cup का ये पहला मैच है लेकिन पुराने मुकाबलों को देखें तो यहाँ पर गेंदबाजों को काफी मदद मिलती है यहाँ टीम टॉस जीत कर पहले बैटिंग करना पसंद करती है मैच में हलके बादल चाहे रहेंगे और बारिश होने की संभावना भी रहेगी वह यह बात करते हैं दोनों टीमों के प्लेइंग 11 की तो ऑस्टेलिया टीम अपने पुराने प्लेइंग 11 के साथ उतर सकती है जहां टीम में सलामी बलेबास के तौर पर डेविड वर्नर, ट्रेविस हट रहेंगे वहीं नमबर दो पर कप्तान मिचल मार्स खेलते नजर आ सकती है इसके बाद मर्ध करम में ग्लेन मैक्सवल, मार्कस टॉनिस, टीम डेविट, मैथ्यू वेट, पैड कॉमिंस, नाथन एलिस, एडम जंपा और जॉस हैजल बूट शामिल हो सकते है इस मैच में मिचल स्टार्क की वापसी हो सकती है क्योंकि पिछले मैच में चोट की कारण नहीं खेल रहे थे अगर स्टार्क वापसी करते हैं तो देखना रोचक होगा यह टीम से किसका पता कर सकता है अब बात करते हैं स्टार्क लैंड टीम की जहां जॉर्ज मंसी, माइकल जोन्स, ब्रैंडन मैकुलन, रिची बेरिंटन, मैथ्यू क्रॉस, माइकल लीस, क्रिस ग्रेव्स, मार्क वाट, क्रिस सोल, शफ्यान शरीफ और ब्रैड वील शामिल है वह अगर बात करते हैं आज के हमारे फ्रेंटेसी 11 की तो इसमें मैथ्यू क्रॉस, ट्रेविस हैट, डेविड वॉर्नर, जॉर्ज मंसी, ब्रैंडन मैकुलन, माइकल जोन्स, मार्कस टॉनिस, एडम जंपा, पैट कमिन्स, ब्रैड वील्स, नाथन एलिस शामिल हो सकते हैं क्रिकेट केसरी और वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूले